Welcome to Growcapital. और आज मैं आपको बताने वाला हूँ ANGEL_BROKING जो कि एंजल वन बन चुका है। तो यहाँ पे इसका इंटरफेस कैसा है और हमें stock add to watch list, fund कैसे ऐड करना है, उसके अलावा हमें सिंपल ORDER कैसे लगाने हैं, उसके बाद Intraday में ROBO ORDER कैसे यूज करना है, तो ये सभी चीज़ें वन बाय वन करके समझेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे हम लोग बात करते हैं Fund add करने के लिए, क्योंकि आपको ट्रेडिंग करने के लिए सबसे पहले Fund add करना आना चाहिए। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले आप देखेंगे Fund का ऑप्शन है, इस Fund के ऑप्शन में आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करते हैं यहाँ पे आपको नया ऑप्शन मिल जाता है। एक तो अवेलेबल मार्जिन टू ट्रेड, कितना मार्जिन आपके पास अवेलेबल है ट्रेड करने के लिए। उसके बाद यहाँ पे आता है विड्रॉल का, अगर आपको अमाउंट विड्रॉल करना है तो आप विड्रॉल कर सकते हैं। अगर आपको Fund add करना है ट्रेडिंग के लिए तो यहाँ से आपको ऐड Fund करना है। जब ऐड Fund करेंगे तो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा। देखिए यहाँ पे मैं अमाउंट डाल दिया जैसे दस हज़ार रुपये। तो इसमें कुछ लोग मिस्टेक ये करते हैं कि जब अकाउंट ओपनिंग करते हैं तो उस टाइम पे वो बैंक अकाउंट देते हैं कुछ दूसरा और Fund add करते हैं किसी दूसरे अकाउंट से, और बार-बार वहाँ पे ट्रांजैक्शन फेल होता है। तो जो आप बैंक अकाउंट दिए हैं अकाउंट ओपनिंग के टाइम में वो यहाँ पे शो करेगा। उसके बाद जब हम फ़ोन पे, गूगल पे या यूपीआई या नेट बैंकिंग यूज करते हैं तो भी याद रखिएगा जो आपका अकाउंट नंबर है उस अकाउंट से ये लिंक होना चाहिए। मतलब फ़ोन पे भी या गूगल पे या यूपीआई या तो नेट बैंकिंग उसी बैंक अकाउंट के साथ अटैच होना चाहिए। ये हो गया हमारा Fund add करने के इतने सारे तरीके। Fund add होने के बाद हम लोग चलते हैं वॉच लिस्ट में। तो सबसे पहले यहाँ पे ट्रेड करने के लिए आपको stock add to watch list करना आना चाहिए। यहाँ पे अगर हम बात करें तो सेंसेक्स, बीएसई और यहाँ पे निफ्टी फिफ्टी जो कि एनएसई, तो ये दोनों इनका लेबल यहाँ पे शो होगा स्क्रीन में। जो भी पेज आप पलटाएंगे यहाँ पे वो स्क्रीन शो होता रहेगा ऐड टू वॉच लिस्ट के जस्ट ऊपर ही। तो यहाँ से आप मार्केट का व्यू देख सकते हैं। तो ये हो गया। उसके बाद हमें कोई नया स्टॉक ऐड करना है ट्रेडिंग के लिए तो ऐड टू स्टॉक में यहाँ पे क्लिक करेंगे। जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे टाइप करने के लिए आएगा। दूसरा, एक तो यहाँ पे आप टाइप कर सकते हैं, सेकंड यहाँ से आप बोल के भी स्टॉक को ऐड टू वॉच लिस्ट कर सकते हैं। तो मान के चलिए मैं यहाँ पे ऐड करता हूँ कोई सा भी एक स्टॉक, तो यहाँ पे ले लेता हूँ मैं रिलायंस। ये रिलायंस में जैसे मैंने क्लिक किया, देखिए यहाँ पे ऑप्शन मिलता है कैश में, मतलब इक्विटी के लिए एनएसई एंड बीएसई के। उसके बाद फ्यूचर जो थ्री मंथ तक के लिए होते हैं, उसके बाद ये Option trading के लिए है। तो यहाँ से आप ऐड टू वॉच लिस्ट कर सकते हैं आपके अकॉर्डिंग जिसमें आपको ट्रेड करना है। यहाँ पे मैंने सेलेक्ट किया है, अ, एनएसई में कैश में, तो ये मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। सेलेक्ट करते ही देखिए यहाँ पे ऐड टू वॉच लिस्ट हो गया है। दूसरा स्टॉक एक ले लेता हूँ एस बी आई एन, यहाँ पे क्लिक किया, इसको भी मैंने ऐड कर दिया, ये दो हो गए। अब तीसरी बात आती है यहाँ पे अगर मुझे कोई ऑप्शन ऐड करना है तो मोस्टली अगर हम बात करें NIFTY BANKNIFTY का ऑप्शन सबसे ज़्यादा पॉपुलर है, तो वो भी मैं ऐड करके बता देता हूँ। जैसे कि निफ्टी आप यहाँ पे देखेंगे सत्रह हज़ार छः सौ बीस चल रहा है, तो अगला ऑप्शन मुझे ऐड करना है तो सत्रह हज़ार छः सौ पचास, ये जैसे मैं क्लिक करूँगा यहाँ पे देखिए आ गया ट्वेंटी थ्री सितंबर का, अ, वीकली एक्सपायरी का ऑप्शन।
तो यहाँ से मैं इसको ऐड कर लूँगा। उसके अलावा अगर आपको दूसरा ऐड करना है तो भी आप सिंपली कर सकते हैं। तो ये हो गया मेरा निफ्टी का ऑप्शन ऐड। यहाँ पे बैंक निफ्टी करना चाहूँ तो बैंक निफ्टी ऑलमोस्ट चल रहा है सैंतीस हज़ार पाँच सौ के आसपास, तो मान लेता हूँ मैं सैंतीस हज़ार सात सौ कुछ ऐड कर देता हूँ। ये जैसे ही मैंने सैंतीस हज़ार सात सौ टाइप किया, ये देखिए आ गया तेईस सितंबर का सैंतीस हज़ार सात सौ का सी, यहाँ पे पी, ठीक है। जो भी आपको ऐड करना है आप वहाँ पे सिर्फ टाइप करेंगे और वो आ जाएगा और आपको सेलेक्ट करना है। ये भी ऐड हो गया। तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन ऐड हो गए, स्टॉक ऐड हो गए। अब किसी स्टॉक का ऑप्शन मुझे ऐड करना है तो वहाँ पे आपका स्टॉक का नाम पहले लिखना होगा। सपोज एस बी आई यहाँ पे मेरा चल रहा है चार सौ तिरपन रुपये और मुझे चार सौ साठ का सी ऐड करना है तो मुझे पूरा टाइप करना पड़ेगा। तो यहाँ पे एस बी I N चार सौ साठ, चार सौ साठ रुपये का सी ऐड कर लिया। तो देखिए यहाँ पे स्टॉक में अगर आप ऐड करेंगे कोई भी ऑप्शन तो आपको स्टॉक का नाम पहले मेंशन करना होगा, देन सी ई पी जो भी है उस स्ट्राइक को मेंशन करना होगा। तो ये हो गया मेरे ऐड टू वॉच लिस्ट। अब यहाँ पे आता है कि मुझे ऑर्डर कैसे लगाना है, तो मैं यहाँ पे एक किसी में ऑर्डर लगा के दिखा देता हूँ। जैसे कि एस बी आई को मैंने क्लिक कर लिया। यहाँ पे देखिए कुछ चीज़ें आपको और बता दूँ ट्रेड करने के पहले। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पे मिलता है ऑप्शन चैन, जो कि ऑप्शन एक साथ आपको मिल जाएंगे बाय और सेल करने के लिए। या तो पुट बाय करना है तो कॉल बाय करना है, या तो आपको सेल करना है तो यहाँ पे इस स्टॉक का मतलब एस बी आई का चार्ट मिल जाएगा, स्टॉक का डिटेल के बारे में यहाँ पे मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ से बाय एंड सेल जो भी आपको करना है इंट्राडे में आप यहाँ से कर सकते हैं। इसके अलावा आप देखेंगे स्टॉक का ओपन, हाई, लो और क्लोजिंग प्राइस यहाँ पे आपको मिलता है। और यहाँ पे आपको bid quantity, bid price, ask price ये सभी कुछ मिल जाएगा। मतलब फाइव जो बायर हैं, फाइव जो सेलर हैं, वो दोनों चीज़ें आपको मिल जाएंगी। जैसा कि यहाँ पे आप देखोगे जो ये, ये वाले ब्लू कलर में आपको दिख रहे हैं ये सब बायर हैं, और यहाँ पे जो रेड वाले में दिख रहे हैं ये आस्क प्राइस और आस्क क्वांटिटी ये सेलर हैं। तो ये सभी कुछ मिल जाता है। अब हम लोग बाई पोजीशन में एक बार करके देखते हैं। जैसे मैंने बाई में क्लिक किया, यहाँ पे मैं आपको बता रहा हूँ इंट्राडे का एक सिंपल नॉर्मल ऑर्डर। तो अगर डिलीवरी में आपको बाय करना है तो डिलीवरी के लिए देखिए इसमें क्या है कि यहाँ पे क्वांटिटी सेलेक्ट करना है, जो भी आपको लग रहा है ये क्वांटिटी, आप जितनी क्वांटिटी आपको लेनी है वो। उसके बाद जो प्राइस में लेना है तो यहाँ पे प्राइस के लिए दो चीज़ मिलते हैं आपको, एक लिमिट ऑर्डर। लिमिट मतलब होता है यहाँ पे जो प्राइस चल रहा है चार सौ तिरपन रुपये, इस प्राइस में आपको बाय नहीं करना है। आपको लगता है कि थोड़ा सा नीचे आ सकता है तो मैं चार सौ पचास या इक्यावन में बाय करूँगा, तो आप यहाँ पे प्राइस को लिमिट में सेट कर सकते हैं। मार्केट मतलब है जो प्राइस यहाँ पे एक्चुअल में चल रही है उसी प्राइस में मैं बाय कर लूँगा। तो ये लिमिट और मार्केट का कंसेप्ट क्लियर। डिलीवरी में कोई सा भी स्टॉक अगर आप बाय करते हैं तो आपकी मर्जी के अकॉर्डिंग जब तक आप चाहें तब तक उसे होल्ड कर सकते हैं। इसके लिए आपको फुल अमाउंट देना पड़ेगा। फुल अमाउंट मतलब एक शेयर की कीमत यहाँ पे चार सौ तिरपन रुपये है तो पूरे चार सौ तिरपन रुपये लगेंगे। ये मार्जिन होता है, मार्जिन जहाँ पे आपको सेवन डेज के लिए डिलीवरी में ट्रेड कर सकते हैं, जो कि यहाँ पे पर वन लाख में फिफ्टी रुपीज़ चार्जेस हैं।
उसके बाद आता है Intraday, और हम बात करने वाले हैं Intraday के बारे में। तो यहाँ पे हमने सिर्फ सिंपल ऑर्डर लगाने की बात कर रहे हैं, जिसमें कोई ROBO ORDER नहीं है। तो सिंपल ऑर्डर लगाने के लिए देखिए ये जो है, जैसे मैं Intraday में क्लिक करूँगा ये मेरा अप्रॉक्स मार्जिन रिक्वायर्ड जो है चेंज हो गया। यहाँ पे जो चार सौ तिरपन रुपये था, फाइव टाइम्स का मार्जिन है, इसलिए नब्बे रुपये ही मुझे देना पड़ रहा है। अभी मैं इसमें बाय में क्लिक करूँगा, फिर आएगा कन्फर्म बाय, वापस से क्लिक करूँगा। अभी देखिए ये मेरा S B I N N S E buy success हो चुका है चार सौ तिरपन रुपये में। ये जो है चार सौ तिरपन रुपये की बाइंग प्राइस है, एक क्वांटिटी है और यहाँ पे लॉस और गेन चलता रहेगा। अभी देखिए यहाँ पे अब मेरा ये जो है ऑर्डर एग्जीक्यूट हो गया, तो पेंडिंग ऑर्डर में क्लिक करूँगा तो कुछ भी नहीं है। अब मुझे यहाँ पे इसका TARGET और STOPLOSS लगाना है। तो STOPLOSS जैसे बाई, ये जो है हमारा पोजीशन बाय है, तो मैं STOPLOSS लगाऊंगा डाउन साइड कि यहाँ पे इनकेस मेरा लॉस होगा तो उसमें निकल जाना चाहिए। देखिए STOPLOSS ये हो गया। देखिए यहाँ पे क्वांटिटी ट्रिगर प्राइस चार सौ पचास रुपये, प्राइस भी डाल दिया आपने चार सौ पचास रुपये, और यहाँ डिस्क्लोज क्वांटिटी में एक। उसके बाद आपको सेल में क्लिक करना है। ये हो गया कंफर्म सेल और आपका ऑर्डर प्लेस। तो देखिए यहाँ पे पेंडिंग ऑर्डर में आपको मिल जाएगा, ऑर्डर आपका प्लेस हो चुका है। अब यहाँ पे हम लोग पोजीशन में वापस से जाते हैं। अभी तो हमने लगाया है STOPLOSS, अब हमें लगाना है यहाँ पे TARGET। तो TARGET के लिए आपको एग्जिट बटन में क्लिक करना है। यहाँ पे देखिए क्वांटिटी एक है और आपको TARGET सपोज मान लीजिए आपने लगा दिया चार सौ छप्पन रुपये कि इस प्राइस में आएगा तो निकल जाना चाहिए, और एग्जिट बटन कंफर्म एग्जिट। यहाँ से आप देख सकते हैं पेंडिंग ऑर्डर में एस बी आई एन आपका चार सौ चौवन रुपये चल रहा है, ठीक है। और आपने यहाँ पे TARGET लगाया चार सौ छप्पन रुपये का Intraday, जो कि यहाँ पे आपका पेंडिंग ऑर्डर में अभी तक पेंडिंग है, वो लेवल नहीं आया। और एस बी आई एन यहाँ पे आपका जो है चार सौ पचास रुपये का STOPLOSS है, ये भी नहीं आया। तो जब ये ऑर्डर प्लेस करते हैं जहाँ पे सिंपल ऑर्डर, तो सिंपल ऑर्डर Intraday Equity में आपको जो है एक साथ लगाने के लिए नहीं मिलेगा, अलग-अलग आपको लगाना है, TARGET अलग से, STOPLOSS अलग से। उसके बाद अगर मान लीजिए यहाँ पे अगर आपका TARGET हिट होता है तो STOPLOSS को आपको कैंसिल करना है। अगर यहाँ पे STOPLOSS हिट होता है तो आपका जो TARGET है उसको कैंसिल करना है, मैनुअली आपको करना पड़ेगा, ये ऑटोमेटिक नहीं होगा। कोई एक साइड बाय होगा तो STOPLOSS एग्जिट, STOPLOSS को अगर आप हटाएंगे तो आपका जो TARGET लगाया है वो एग्जिट, ऐसा करना पड़ेगा। मान लीजिए अगर मुझे पूरा कैंसिल करना है तो कैंसिल ऑल ऑर्डर में क्लिक करूँगा, यहाँ पे दोनों ऑर्डर कैंसिल हो जाएंगे। अभी देखिए मुझे इनके चेंज करना है, जैसे कि ये चार सौ चौवन रुपये आ गया एस बी आई, अब मुझे चेंज करना है तो मैं यहाँ से मॉडिफाई करके आपको बता देता हूँ। ये देखिए यहाँ से आप प्राइस को मॉडिफाई कर सकते हैं। देखिए यहाँ से क्वांटिटी डाल दिया और प्राइस डाल दिया, ये मैंने कर दिया कंफर्म सेल, ये मेरा ऑर्डर प्लेस और ये हो गया सक्सेस। अभी देखिए पेंडिंग ऑर्डर में जाऊंगा तो ये मेरा जो STOPLOSS था अभी भी पेंडिंग है, इसको मैं करूंगा कैंसिल।
कैंसिल होने के बाद देख लीजिए आपका पेंडिंग ऑर्डर में कुछ भी नहीं है। आपने जो पोजीशन लिया था वो एक रुपये प्रॉफिट में एग्जिट हो गया, मतलब आपका पूरा पोजीशन क्लोज, ये हो गया क्लियर। इसको बोलते हैं सिंपल ऑर्डर। उसके बाद अगर हम बात करें यहाँ पे ROBO ORDER, तो ROBO ORDER कैसे लगाया जाता है। स्टॉक कोई सा भी मैं ऐड कर लेता हूँ, सपोज यहाँ से आईसीआईसीआई बैंक, ये मैंने ऐड कर लिया। ऐड करने के बाद सिंपली मुझे इस पर क्लिक करना है। अभी मान के चलिए अगर आप बाय पोजीशन बना रहे हैं तो बाई में कैसा है, लोअर में आपको यहाँ पे बाय करना होता है और हाई में सेल करना होता है प्रॉफिट के लिए। अगर आप Intraday में सेल करते हैं तो आपको हायर में सेल करना होता है और लोअर में बाय करना होता है। अभी तक हमने देखा था मतलब बाई साइड के लिए, एक बार देख लेते हैं सेल साइड के लिए। अभी मार्केट का मूवमेंट कैसा है वो हम नहीं देख रहे हैं, यहाँ पे सिर्फ ऑर्डर लगाना सीख रहे हैं। तो सेल बटन में क्लिक करूँगा, ये क्लिक करते ही देखिए एडवांस ट्रेड आपको मिलेगा, इसमें क्लिक करना है। लास्ट कॉर्नर में ROBO ORDER मिलेगा, इसमें क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करते ही देखिए आपको यहाँ पे क्वांटिटी डालने के लिए आएगा। इसमें आप सिर्फ लिमिट में ही आ, मतलब लिमिट प्राइस लगा के ही आप उसको सेल या बाय कर सकते हैं। यहाँ पे प्राइस डालनी है, TARGET ORDER डालना है, STOPLOSS डालना है, ट्रेलिंग एसएल भी डाल सकते हैं। तो इतने सारे फीचर्स आपको मिलते हैं। अब देखिए यहाँ पे जो आप TARGET ORDER डालेंगे इसमें थोड़ा सा डिफरेंट है, मतलब आपका जो सेलिंग प्राइस आएगा ये है, आपको TARGET लगाना है मान के चलिए सात सौ दस रुपये। तो आपको क्या करना है, इसका डिफरेंस कितना है सात सौ बीस से सात सौ दस, दस पॉइंट का। तो यहाँ पे प्राइस आपको जो TARGET ORDER है उसमें टेन पॉइंट लिखना पड़ेगा। ऐसे अगर आप सात सौ पच्चीस छब्बीस का लेते हैं तो कितना आएगा, छः पॉइंट का STOPLOSS। तो वहाँ पे STOPLOSS में लिखना है सिक्स। ट्रेलिंग एसएल मतलब होता है अगर आप प्रॉफिट में चल रहे हैं, इनकेस मार्केट रिवर्स आता है तो वहाँ पे आपको पूरा STOPLOSS लेने की जरूरत नहीं है, ट्रेलिंग एसएल हिट होगा जो कि आपके लॉस को मिनिमाइज कर देगा, या तो प्रॉफिट में चल रहे हैं तो एटलीस्ट आप प्रॉफिट में एग्जिट हो जाएंगे, बट आपको लॉस में कन्वर्ट नहीं होने देगा। तो देखते हैं एक बार ऑर्डर लगा के। क्वांटिटी मैंने सेलेक्ट कर लिया वन, TARGET ORDER मैंने डाल दिया यहाँ पे टेन पॉइंट का, STOPLOSS ORDER ये मैंने डाल दिया सिक्स पॉइंट का, ट्रेलिंग एसएल यहाँ पे मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ जीरो पॉइंट टू फाइव या जीरो पॉइंट फाइव जीरो। तो जैसे जैसे पचास पैसे बढ़ेगा वो पचास पैसे वो भी मूव होता जाएगा। यहाँ पे सेल बटन पे क्लिक करते हैं, वापस से कंफर्म सेल, और ये मेरा ऑर्डर प्लेस हो गया। अभी देखिए जैसे ही ऑर्डर प्लेस होता है आप पहुँच जाएंगे सीधे सीधे पेंडिंग ऑर्डर में, जहाँ पे आपका जो ROBO ORDER लगा हुआ है आप देख सकते हैं। यहाँ पे ROBO ORDER में आपको दिखा रहा है सात सौ दस रुपये का TARGET और यहाँ पे आपको दिखा रहा है सात सौ बयालीस रुपये। अभी जो कंसेप्ट चेंज हुआ है उसका मैं लॉजिक बता देता हूँ आपको। जब आप STOPLOSS लगाएंगे तो आपका जो ट्रिगर प्राइस है जहाँ पे आपको एग्जिट होना है वो आपने STOPLOSS लगा दिया सात सौ छब्बीस रुपये का, बट ये जो स्लीपेज के कारण मार्केट ऑर्डर पे जो निकलने का रहता है तो इस लेवल से इस लेवल के बीच में आप कहीं भी निकल जाएंगे, आपको एस्टिमेट ये जो बताता है वो है।
तो यहाँ पे सात सौ बयालीस जो एक्चुअल में दिख रहा है वो नहीं है, सात सौ छब्बीस में आपका STOPLOSS है। सात सौ छब्बीस के ऊपर कहीं भी स्लिपेज होता है या तो कहीं भी अप ट्रेंड के मोमेंट में ऐसा होता है तो सात सौ छब्बीस के बाद किसी भी लेवल में जो आपका ऑर्डर मिलेगा वहाँ पे एग्जीक्यूट कर दिया जाएगा। तो ये हो गया मेरा STOPLOSS और TARGET दोनों का कंसेप्ट। अभी देखिए मार्केट का जो मोमेंट है वो अप ट्रेंड है, तो यहाँ पे आईसीआईसीआई बैंक अप में जा रहा है। अभी हम लोग देख लेते हैं पोजीशन में क्या स्टेटस है। पोजीशन में जैसे आप देखेंगे तो यहाँ पे आईसीआईसीआई बैंक देखिए पैंतीस पैसे पैंतालीस पैसे के लॉस में चल रहा है, एक क्वांटिटी है। यहाँ पे अभी आपने बाय नहीं किया है, मतलब प्रॉफिट बुक नहीं किया है, और आपका जो सेल एवरेज प्राइस है वो सात सौ बीस रुपये पचासी पैसे हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपका ये पोजीशन में क्या प्रॉफिट चल रहा है, क्या लॉस चल रहा है। तो यहाँ पे ये वेरिएबल होता रहेगा। इन केस मुझे यहाँ से चेंज करना है तो मान के चलिए अगर आपको लग रहा है कि STOPLOSS यहाँ पे ऐसा हो गया, मुझे चेंज करना है STOPLOSS, सिंपली आप इसमें क्लिक करेंगे, मॉडिफाई आएगा। यहाँ जो सात सौ बयालीस रुपये कुछ है इसको आप चेंज कर सकते हैं सात सौ पच्चीस रुपये। ट्रिगर प्राइस और प्राइस दोनों ही मैं यहाँ पे चेंज कर दूंगा, कंफर्म बाय। ये मेरा चेंज हो गया सात सौ पच्चीस रुपये, पच्चीस रुपये दोनों। अभी देखिए यहाँ पे सेम वही शो कर रहा है। तो आपको याद रखना है कि आपने जो प्राइस लगाया वही लगाया है। इनकेस वहाँ पे कुछ ऊपर नीचे होता है तो उस प्राइस के नियरेस्ट में ही एग्जिट हो जाएगा STOPLOSS हिट होने की कंडीशन में, और आपका TARGET सेम रहेगा। अभी देखिए जब मॉडिफाई करेंगे आप तो मॉडिफाई में याद रखिए कि आपको जो वहाँ पे लगा रहे हैं STOPLOSS मॉडिफाई करेंगे, वो एक्चुअल में जो प्राइस चल रही है यहाँ पे वही प्राइस आपको डालना होगा। तो इस बात का आप ध्यान रखिएगा। तो ये हो गया मेरा ऑर्डर प्लेस और ये पोजीशन में पाँच पैसे प्लस में था, माइनस में ये चल रहा है। मुझे अगर यहाँ से इसको एग्जिट करना है तो किसी एक का मुझे यहाँ पे मतलब कि TARGET या STOPLOSS किसी एक को ट्रिगर कराना होगा। तो मान लीजिए मैं काम करता हूँ, ये जो है इसको ही ट्रिगर करा देता हूँ, ठीक है, TARGET को सात सौ इक्कीस रुपये। यहाँ पे जैसे आएगा सात सौ बीस आ गया, सात सौ बीस रुपये नब्बे पैसे कर देता हूँ। ये मेरा ऑर्डर प्लेस। अभी देखिए N S C by success, मतलब आपने क्या किया, यहाँ पे हायर में सेल किया और लोअर में आपने उसे बाय कर दिया और ये पंद्रह पैसे के प्रॉफिट में निकल गया। क्वांटिटी एक है उसके अकॉर्डिंग। तो ये हो गया पोजीशन में आपका हो गया। वही आप पेंडिंग ऑर्डर में देख सकते हैं, कोई भी पेंडिंग ऑर्डर नहीं है, मतलब आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट हो चुका है, पोजीशन आपकी क्लोज हो गई है। और वापस से ऐड टू वॉच लिस्ट में आएंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये चल रहा है पूरा। तो फ्रेंड्स आई होप आप लोगों को वीडियो समझ में आ गया होगा।
अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। अगर आपके पास ANGEL_BROKING अकाउंट नहीं है, डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है, आप वहां से अकाउंट ओपनिंग कर सकते हैं और अकाउंट ओपनिंग करके बिंदास बढ़िया ट्रेड करिए। ANGEL_BROKING बहुत बढ़िया बेहतरीन फीचर्स के साथ हैं और यहाँ पे कोई।